आज हमारे साथ मौजूद हैं उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री Ramesh Pokhriyal Nishank जी, जो कि मौजूदा सांसद भी हैं और इस, इस बार लोकसभा प्रत्याशी भी हैं। और स्वागत है सर आपका। कांटे की टक्कर रही है हरिद्वार लोकसभा पर। अगर हम अभी की बात करें सर, मतदान गिरा भी है और अभी आपको क्या लग रहा है?
पहली बात तो मतदान गिरा नहीं है। लगभग यदि हम 2014 को देखते हैं तो मतदान लगभग लगभग उसी पर आया है। और हरिद्वार लोकसभा में सर्वाधिक मतदान हुआ है पूरे उत्तराखंड में। और जहाँ तक ये रही कि कांटे की टक्कर, कांटे की टक्कर तो नहीं रही कहीं, ज़रूर चुनाव हुआ है। हम अपेक्षा कर रहे हैं कि जो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता ने काम किया है वो बहुत अच्छा काम किया, बहुत उत्साह था और इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आना चाहिए।
सर अगर बात करें हरिद्वार पे धर्मपुर विधानसभा है, वहाँ पे मैं भी काम करने के लिए गया था, तो वहाँ पर कई मतदाताओं में निराशा देखने को मिली थी कि हमारे एमपी साहब हमारे बीच में नहीं आए हैं। क्या कारण रहा है एमपी साहब कि आप उन लोगों के बीच में नहीं गए?
मुझे लगता है कि आप किसी कांग्रेसी को मिले होंगे। भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता ये कह ही नहीं सकता है, क्योंकि मैं तो जितना मैं जाता हूँ उतना तो कोई दूर दूर तक जाता ही नहीं है। तो ये जो आप चर्चा कर रहे हैं किसी कांग्रेसी कार्यकर्ता की कर रहे होंगे और उसको भी आना चाहिए। मैं तो सभी का एमपी हूँ, यदि मैं क्षेत्र में जा रहा हूँ तो वो क्यों घर से बाहर नहीं आ रहा है, उसको आना चाहिए, मिलना चाहिए।
आप हरिद्वार से सांसद हैं और गंगा का बहुत बड़ा मुद्दा है, NAMAMIGANGE आपका बड़ा प्रोजेक्ट है और हरिद्वार के अंदर ही जो कारखाने हैं उनका जो गंदा पानी है वो मतलब अभी भी गंगा भी जो कि तो है, इसको लेकर अभी क्या हम आगे कर रहे हैं, क्या रणनीति है?
NAMAMIGANGE प्रोजेक्ट के अंदर मुझे लगता है पिछले पचास साल में जैसा काम गंगा के लिए इस समय हुआ वो पहले कभी नहीं हुआ। और जहाँ तक ये फैक्ट्रियों का गंदा पानी जाने का है, फैक्ट्रियों का गंदा पानी तो नहीं जाता गंगा में, उसको तो उनके अपने प्लांट लगे हुए हैं, उस वो पानी उनका नहीं जाता। लेकिन जो छोटा मोटा जाता भी है उसको भी तमाम हज़ारों करोड़ रुपए के सीवरेज लाइन बन रही हैं, उनके प्लांट बन रहे हैं। तो स्थायी काम में थोड़ा सा वक्त लगता है, लेकिन जो काम पिछले पचास साठ साल में नहीं हुआ वो काम इन चार सालों में हो रहा है।
जब पाँच साल की योजनाओं की अगर हम बात करें, किन किन योजनाएँ, जो योजनाएँ थी, क्या क्या वो योजनाएँ थी जो धरातल पर उतरी है, जिन धरातल पर आपने काम किया है, उन योजनाओं पर आपने काम किया है?
अब आपको मैं यदि ये बोलूँगा तो चार घंटे तक मैं बोलता चला जाऊँगा, शायद आपके लिए समय कम हो जाएगा, आ, मेरे लिए भी समय कम होगा। इतनी योजना है पचास साल में जो नहीं हो सका वो हमने किया है।
तो आप समझ सकते हैं कि 50 साल बनाम पाँच साल हमने बुकलेट है, उस बुकलेट को आप लेकर के जाइए, उसमें कुछ पूछना हो मुझे तो फिर पूछे, लेकिन हमने ये 50 साल में जो नहीं हो सका है हरिद्वार लोकसभा में, वो हमने पाँच साल में करके दिखाया है।
खंडूड़ी जी पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, सीनियर नेता भी हैं, उनके बेटे कांग्रेस में गए हैं, उनके बेटे के जाने से क्या कुछ नुकसान या क्या कुछ फ़ायदा हुआ है?
उनका बेटा BJP में था ही नहीं, तो अब वो उनका बेटे ने कांग्रेस ज्वाइन की तो उसने पहली ज्वाइनिंग की, BJP का तो मुझे लगता है सदस्य भी नहीं रहे होंगे वो, तो जाए, उससे क्या फ़र्क पड़ता है?
उस चीज़ से आपको कुछ फ़ायदा होने वाला है?
नहीं, फ़ायदा और नुकसान की क्या बात है।
अच्छा, कयास ये भी लगाए जा रहे हैं कि अगर आप जीत रहे हैं कि उसके बाद में कैबिनेट में आपको जगह मिलने वाली है।
मैं तो मुख्यमंत्री रहा हूँ, मेरा नेतृत्व तो मुझसे जो काम लेना चाहेगा मैं करता हूँ, बाकी मैं मुख्यमंत्री रहा हूँ, भारतीय जनता पार्टी का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रहा हूँ, मुझे वो बनाना चाहेंगे तो अच्छा, नहीं तो मुख्यमंत्री के बाद तो मंत्री या तो हरीश रावत जी कैबिनेट मंत्रालय छोड़ करके सीएम बनने के लिए आए, तो मैं सीएम तो रह चुका हूँ।
जी, आप पूर्व सीएम रहे हैं, अभी आगे क्या रणनीति है जो भी आप करने वाले हैं?
रणनीति भारतीय जनता पार्टी को 400 पार कराने की है। जि, जिन क्षेत्रों में अभी तक भारतीय जनता पार्टी, अभी जो चुनाव होंगे अगले चरण के, उन उन स्थानों पर जा कर के भारतीय जनता पार्टी को भारी बहुमत से लाने का है और मोदी जी को फिर से प्रधानमंत्री बनाने का है।
केंद्रीय नेतृत्व में आपकी बहुत ही अच्छे संबंध है। अभी अगर आपका मतलब यहाँ से प्रवास अगर कहीं और पश्चिम बंगाल या भाजपा नेतृत्व हमेशा से ही नेताओं की, मंत्रियों की ड्यूटी लगाते रहे, अगर आपकी ड्यूटी लगती है तो सर आप क्या बाहर जाएंगे?
नहीं, मैं रहा ही हूँ। मैं पीछे के दिनों में सौराष्ट्र, महाराष्ट्र में सौराष्ट्र का प्रभारी रहा हूँ, फिर मैं उत्तर प्रदेश में गोरखपुर का रहा हूँ, फिर बनारस में रहा हूँ, अभी बंगाल भी जा सकता हूँ। योगी जी लगातार कह रहे नहीं आपको उत्तर प्रदेश आना है, और दिल्ली के लोग भी दबाव दे रहे हैं, तो भी जहाँ मेरी जो ज़्यादा उपयोगिता समझेंगे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी, मैंने उनको कह दिया कि वो जहाँ भी उचित समझे मैं तैयार हूँ।
अगर हम उत्तराखंड की पांचों लोकसभा सीटों की बात करें तो सर क्या लग रहा है कि पांचों लोकसभा सीट भाजपा के खाते में आ रही है?
आइए रही, आपको भी लग ही रहा होगा।
नहीं, मुझे तो लग रहा है या नहीं लग रहा है, पर लेकिन मैं आपका मत जानना चाह रहा हूँ।
नहीं, मैंने तो आपका मत जानना चाहा, आप तो घूमते रहते ना, तो आपको भी लग रहा है पाँच के पाँच आ जाएंगी, तो मुझे भी तो ये लग रहा है।
हाँ जी। अच्छा, पांचों की पांचों आ जाएगी। तो धन्यवाद डॉक्टर साहब। ये थे हमारे साथ उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर निशंक जी, जिन्होंने कई महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चाएं की। कैमरा पर्सन आंसू के साथ हितेश त्यागी, nation one, देहरादून।